Hello dear ICAR aspirant, good morning everyone, welcome back to your own channel agri updates and this is Prabha. I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। कल देर शाम ICAR ने अपने पहले राउंड की रिजल्ट की अनाउंसमेंट कर दी है एंड उसके बाद से ही काफ़ी सारे डाउट्स कंफ्यूजन क्रिएट हो रहे हैं आप सभी के अपग्रेडेशन प्रोसेस को लेकर। जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ वो उनको भी क्या करना चाहिए, डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगेंगे। मेक श्योर अगर आप लोग वीडियो पूरा देखते हो तो आपको किसी भी टाइप्स की कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं रहने वाली है। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आगे आने वाले बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कि हमारी पेड काउंसलिंग के मैक्सिमम 77% बच्चों का पहले राउंड में सिलेक्शन हो गया है। आप सभी लोगों का भी जिनका सिलेक्शन हो चुका है उनको अपग्रेडेशन कैसे करना है ये चीज़ें हम आज के वीडियो में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पता ही है, ऑफिशियल वेबसाइट जाकर लॉगिन कीजिएगा। देखिए लॉगिन करने के बाद आप सभी के सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होगा जहां पे आप सभी को कॉलेज अलॉट हुआ है। ठीक है, देखो जैसे इनको यहाँ पे ये कॉलेज अलॉट हुई है, तो सबसे पहले अगर आपको कॉलेज एक्सेप्ट करनी हो, अपग्रेड करनी हो, क्या करना है, पहला प्रोसेस है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का। चलिए उनके बारे में बाद में बात करते हैं, पहले हम बात कर लेते हैं जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुई है। देखिए आप लोग बिल्कुल पैनिक नहीं होना है। इस बार टोटल 4 राउंड में काउंसलिंग हुई। अभी पहले राउंड में काउंसलिंग हुआ, कट ऑफ आपको शाम की वीडियो तक मिल जाएगी, शाम तक वीडियो मिल जाएगी कट ऑफ की, ऑफिशियल कट ऑफ की। एंड इसके अलावा आप सभी का इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको बिल्कुल पेशेंस के साथ वेट करना है सेकेंड राउंड का। जिस भी दिन सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट होगा आप लोग डायरेक्टली उस दिन वेबसाइट को विजिट कीजिएगा, उस दिन चेकआउट कीजिएगा। अगर मान लो आपको उस दिन भी नहीं मिलता है, ठीक है, तो आपको थर्ड राउंड का वेट करना है। मान लीजिए थर्ड राउंड में भी नहीं मिलता है तो फोर्थ राउंड का वेट करना है। फोर्थ राउंड में भी नहीं मिलता है तो अपन लोग को क्या करना है, डायरेक्टली मॉपअप में ट्राई करना है। ठीक है, तो ये प्रोसेस होता है काउंसलिंग का। बाकी जिनको कॉलेज अलॉट हो चुकी है अब उनको पसंद है कि नहीं है, या फिर उनको अपग्रेड करना है फिर एक्सेप्ट करना है। सबसे पहले एक जो प्रोसेस होता है वो होता है डॉक्यूमेंट्स अपलोड का। देखिए यहाँ पे आप सभी को डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो को बहुत ही ध्यान देनी है। ठीक है, आइए मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ कि डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करनी है। देखिए सबसे पहले आपको अपलोड डॉक्यूमेंट्स पर टच करना है। यहाँ पे आपका पहले से ही क्लास 10 12th का डाटा अपलोडेड है। जब आपने फॉर्म फिलअप किया था या फिर जब आपने चॉइस फिलिंग करते टाइम आप सभी को, मे भी बहुत सारे बच्चों को, बहुत लोगों को पहले ही उन्होंने अपना क्लास 10th और 12th के जो डाटा थी एग्जामिनेशन मार्कशीट के रिगार्डिंग वो अपलोड कर दिए। अब हम बात करते हैं जो हमारे मेन कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स। आइए बात कर लें। सबसे पहले जो हमारा डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो है हमारा बर्थ सर्टिफिकेट। एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपका जो साइज होगा वो A4 portrait size में डॉक्यूमेंट 100 to 500 KB के बीच में A4 portrait size में होना चाहिए, यानी कि जो PDF का साइज होगा वो A4 page में होना चाहिए। किसी पिक्सार्ट वगैरह ऐप का यूज करके आप उसको एडिट कर सकते हो अंडर 100 to 500 KB। ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। यहाँ पे आप लोग क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ में आपको अगर आपके पास DOB certificate नहीं है आप क्लास 10th का जो सर्टिफिकेट होता है उसको यूज कर सकते हो, मैंडेटरी है, यानी कि सबको अपलोड करना है। ठीक है, इसके बाद आप सभी का इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है क्लास 10th की सर्टिफिकेट, क्लास 10th का मार्कशीट, क्लास 12th का सर्टिफिकेट, क्लास 12th की मार्कशीट।
ये चारों भी मैंडेटरी हैं। That's mean कि आपको इनको अपलोड करना पड़ेगा। देखिए बहुत सारे बच्चों को सर्टिफिकेट नहीं पता होगा तो बता दूं, 2019 से पहले जो बच्चे क्लास 10th पास किए हैं उनको सर्टिफिकेट अलग से मिलता था, लेकिन जो 2019 के बाद से हैं उनको सर्टिफिकेट क्लास 10th 12th की मार्कशीट में इंक्लूड होता है। तो आप लोग पहले ऊपर देख लीजिएगा, अगर वहाँ मेंशन है certificate with come marksheet, that's mean कि वो सर्टिफिकेट मार्कशीट दोनों एक ही में है, यानी कि क्लास 10th में आप लोग दोनों एक ही डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हो और क्लास 12th में दोनों मार्कशीट ही अपलोड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपके स्कूल का, जहां से आपने क्लास 12th complete किया है वहां से आपका ट्रांसफर सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है। अगर वो आपके पास नहीं है तो जिस भी कॉलेज में आप पढ़ाई कर रहे हो फिलहाल में वहाँ का स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हो, मैंडेटरी है, ठीक है। उसके बाद एनटीए का एडमिट कार्ड जो एनटीए ने इशू किया था वो, then after then Aadhaar card जो 28 डिजिट का आपका आधार कार्ड होता है। देखिए आधार कार्ड अगर आपके पास नहीं है तो आप आधार कार्ड का वेरिफिकेशन निकलवा के भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। उसके बाद का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है वो है हमारा डोमिसाइल सर्टिफिकेट, और ये भी हमारा कंपलसरी मैंडेटरी है। डोमिसाइल आपका हिंदी इंग्लिश किसी में भी चलेगा, ठीक है। Then after then हमारा कैरेक्टर सर्टिफिकेट, सीजे जिसको बोलते हैं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट वहां से होना चाहिए जहां से आपने लास्ट स्कूल अटेम्प्ट किया हुआ है, ठीक है। तो आप वो ला के यहाँ पर अपलोड करना। उसके बाद हमारी कैटेगरी की सर्टिफिकेट, ठीक है, यानी कि आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उस कैटेगरी का सर्टिफिकेट अपलोड करना चाहिए। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे कैटेगरी सर्टिफिकेट स्टेट का चलेगा या फिर सेंट्रल का। अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी से हो तो ओबीसी एनसीएल का बनवा लेना, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी आप एससी एसटी से हो तो स्टेट सेंट्रल में से कोई भी अपलोड कर सकते हो, ईडब्ल्यूएस में भी कोई भी अपलोड कर सकते हो। Specially mandatory for OBC category, अगर उनके पास एनसीएल का सर्टिफिकेट है तो वो अपलोड कर दीजिएगा, वो आपके लिए फायदेमंद होगा, ठीक है। आफ्टर then सब कुछ करने के बाद आपको यहाँ पे डिक्लेरेशन को एक्सेप्ट करना है, ध्यान दीजिएगा। अपग्रेडेशन का प्रोसेस यहीं से स्टार्ट होता है, बता रहा हूँ, बहुत अच्छे से सुनना, ठीक है। देखो जब सारा डॉक्यूमेंट्स आपका अपलोड हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पे ये शपथ है, शपथ पत्र जिसको बोलते हैं, नोटरी, यानी कि सब कुछ मैं एक्सेप्ट करता हूँ। उसके बाद इसको मैं लॉक करने के लिए सबमिट करना चाहता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे टच करना है। लॉक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा एक्सेप्ट और अपग्रेडेशन का। एक्सेप्ट करने पे कॉलेज आपकी हो जाएगी, डॉक्यूमेंट आपका सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। तो जो कॉलेज आपको मिला है वो आपको प्रोविजनल एडमिशन लेटर प्रोवाइड कराएगी। बाकी अगर आप सभी को अपना कॉलेज बाद में अगले राउंड के लिए अपग्रेड करना है तो वहां पे अपग्रेडेशन का भी ऑप्शन आ जाएगा। उन दोनों केस में आपको 10,000 रुपये पे करने, ध्यान दीजिएगा, आप लोग कॉलेज एक्सेप्ट कीजिए या फिर अपग्रेड कीजिए, आपको 10,000 रुपये पे करने हैं। अगर आप लोग कॉलेज एक्सेप्ट करते हो तो आपको प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिलेगा, अगर अपग्रेड करते हो तो वही चीज़ें सेकेंड राउंड के लिए अपग्रेड हो जाएंगे। ध्यान दीजिएगा कि डॉक्यूमेंट आप सभी का सब कुछ सही होना चाहिए, नहीं बाद में जो भी आपको यूनिवर्सिटी अलॉट हुई है वो यूनिवर्सिटी आपका डॉक्यूमेंट कैंसिल रिजेक्ट कर देती है, आपका एडमिशन भी कैंसिल कर सकती है। तो सारे डॉक्यूमेंट्स वैलिड फॉर्म में होना चाहिए, किसी के पास फेक डॉक्यूमेंट्स या फिर फेक डाटा वगैरह अपलोड नहीं करना है। तो इसको करने के बाद आप लोग नॉर्मली फिर से यहाँ पे चेकआउट करना, ठीक है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे आप सभी के पास रिमार्क्स में, ठीक है, जो रिमार्क्स का ऑप्शन बना है, रिमार्क्स वाले ऑप्शन में आप सभी के पास दो ऑप्शन आएगा। दो ऑप्शन कौन कौन सा, एक्सेप्ट और अपग्रेडेशन का, ठीक है। पहला जो ऑप्शन आएगा वो आएगा एक्सेप्ट का, दूसरा ऑप्शन आएगा अपग्रेडेशन का। इन दोनों प्रोसेस को स्टार्ट करने से पहले आपको यहाँ पे 10K रुपये फीस सबमिट करने, 10K पे सबमिट करोगे तो एक्सेप्ट आ जाएगा, नहीं तो अपग्रेड आएगा, ठीक है। कॉलेज एक्सेप्ट कर लीजिए अगर आपको कॉलेज से सेटिस्फाई हो, कोर्स से सेटिस्फाई हो, अगर नहीं हो तो कॉलेज को सेकंड के लिए अपग्रेड कर दीजिए। इतना ही प्रोसेस होता है काउंसलिंग का। अगेन डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएगा, डायरेक्टली आप सेकंड में जाके दूसरा कॉलेज अलॉट होगा। अगर दूसरा कॉलेज आप नहीं पसंद करते हो तो फिर से वहीं से तीसरे राउंड के लिए कीजिएगा, वो भी पसंद नहीं है तो चौथे राउंड के लिए कीजिएगा। आपको 10,000 रुपये केवल एक बार पे करने, दोबारा आपसे कभी भी 10,000 रुपये एक्स्ट्रा नहीं मांगे जाएंगे। जो फी आप 10K रुपये एक्सेप्ट और अपग्रेडेशन प्रोसेस में सबमिट कर रहे हो, वो फी आपका अगले राउंड के कॉलेज के लिए, कॉलेज के फी में ही इंक्लूड होगा। तो डरने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। बाकी आप लोग केवल और केवल agri updates को फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आप सभी को सारी इंपॉर्टेंट अपडेट बिल्कुल ऑथेंटिक मिलती रहती हैं, है ना। तो अभी आप लोग चलो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो ये प्रोसेस मैंने बता दिया है कि आपको नेक्स्ट क्या करना है। वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुई है वो बच्चे अभी केवल और केवल सेकेंड राउंड का वेट करें। देखिए यहाँ पे आप सभी को रिमार्क्स जो ऑप्शन है यहाँ पे एक्सेप्ट अपग्रेड का ऑप्शन बनेगा, ठीक है। जब आप फीस सबमिट करोगे एडमिशन टोकन फी आपको मिलेगा यहाँ पे 10,000 रुपये का, ठीक है। बाकी आप लोग फिलहाल अपने अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर सकते हो, जिनको एक्सेप्ट करनी है, जिनको अपग्रेड करनी है, वो लोग दोनों लोग अलॉटमेंट लेटर को डाउनलोड कर सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो फिलहाल आप सभी को जो इंपॉर्टेंट काम है 23 दिसंबर तक, ध्यान दीजिएगा 23 दिसंबर तक डॉक्यूमेंट अपलोड कीजिए, ठीक है। उसके पहले जितना जल्दी डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे उतना प्रॉफिटेबल आपका है कि डॉक्यूमेंट आपका जल्दी वेरीफाई होगा। सब कुछ वेरीफाई होने के बाद आपको फिर से कॉलेज जो आपको अलॉट हुआ है वहां पे एक बार ऑफिशियल फिजिकल मोड में डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने हैं और उसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपका गैप सर्टिफिकेट ये भी लगेगा, ठीक है। तो ये सब कुछ आप लोग रेडी रखिए अपने पास। बाकी चीज़ों को मैं आगे वीडियो में बताता रहूंगा। Thank you so much आप सभी को वीडियो देखने के लिए। एंड किसी को कोई दिक्कत हो टेलीग्राम ग्रुप ओपन है, ज्वाइन कर लो। एंड इसके अलावा आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में, हमारे व्हाट्सएप पे भी मैसेज करके हमसे कनेक्ट हो सकते हो। जो भी दिक्कत आएगी मैं आप सभी को इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। Thank you so much, all the best. यही प्रोसेस है काउंसलिंग का। नेक्स्ट जिनको अलॉट नहीं हुआ वो वेट करें सेकंड राउंड का, बाकी जिनको अलॉट हो गया अभी केवल डॉक्यूमेंट अपलोड करें। Thank you so much, all the best.